तो यह है example 8 इसमें क्या लिखा हुआ है ? sec inverse x plus cosec inverse x तो सबसे पहली बात यह जो लिखा हुआ है sec inverse x और cosec inverse x यह एक formula है क्या formula है ? sec inverse x plus cosec inverse x is equal to pi by 2 तो अब इसका मतलब हुआ है क्या ? तो यह जो value है, मतलब इसको यह हम लोग लिख सकते है pi by 2, so, तो हम लोग बोल सकते हैं कि यह cos जो होगा, यह pi by 2 होगा, क्योंकि हम लोग क्या किया है, second verse x और cos second verse x के जगा में pi by 2 यूज़ कर लिया, तब cos pi by 2 का value क्या होता है, cos pi by 2 का value, तो sign का 0 जो value होता है, यानि कि यह 0 होता है, तो इसका answer क्या होगा, 0, ठीक, यह था example 8,